कार के रेडियेटर में डाला गया पानी इंजिन को कैसे ठंडा करता है और इंजिनियर्स के दिमाग में इसको बनाने का खयाल कैसे आया रेडियेटर से होता हुआ पानी वाटर पंप की तरफ जाएगा जो उसे इंजिन के अंदर रखका दे देगा इंजिन में जाने के बाद ये सिलेंडर की चारो तरफ बनी जैकेट को ठंडा करेगा फिर ये जाएगा सिलेंडर हेड की तरफ जहां इसके डारेक्शन को ऐसे कंट्रोल किया जाता है जो वॉल्व सीट को असानी से ठंडा कर सके और उसके बाद सब कुछ ठंडा करकर आने के बाद ये वापिस radiator की तरफ चला जाएगा अब देखो इंजीनियर्स के दिमाग में इसका आइडिया कैसे आया चाय की प्याली लो, अब अगर इसमें थोड़ी सी modification कर दी जाए मतलब, plate में लगाई जाएं tubes और उसमें से pass करी जाए हवा जिनके सामने लगा हो एक पंखा, तो ये जबरदस तरीके से temperature को कम करने में मदद करेगी और यही तो है radiator, एक बड़ी सी surface और air circulation का जुगाड radiator के सामने लगा हुआ पंखा हवा को खींच कर radiator पे फैंकता है ताकि उसमें बहता हुआ पानी ठंडा हो जाए और दुबारा घूमके इंजिन को ठंडा करने चला जाए क्योंकि अगर radiator में पानी खतम हुआ या उसने धंसे काम नहीं किया तो heat से engine component हो जाएंगे expand जिससे हो जाएगा engine seize अब आपके लिए सवाल air flow और surface area के इलावा और किस किस तरह से temperature को कम किया या सकता है